Ankylosing spondylitis एक जेनेटिक या पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाली बीमारी है। Ankylosing spondylitis में मरीज जब सुबह सो के उठता है तो उसको कमर में जकड़न या दर्द महसूस होता है। नॉर्मली ankylosing spondylitis औरतों के मुकाबले आदमियों में ज़्यादा commonly देखा जाता है और सीवियर फॉर्म जो है वो तो करीब 20 साल की उम्र से ही शुरू हो जाता है। इसमें मरीज़ जब सुबह उठ सो के उठता है तो उसको कमर में दर्द, जकड़न महसूस होती है, जो एक्सरसाइज करने से या थोड़ा हिलने डुलने से धीरे धीरे ठीक हो जाती है। लेकिन जैसे जैसे ये बीमारी बढ़ती है, ये जकड़न या दर्द परमानेंट हो जाता है और मरीज़ का posture भी थोड़ा झुक के चलने जैसा हो जाता है। अगर ये दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो इसमें hips, शोल्डर्स, नीज़ भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, बट वो लेटर स्टेजेस पे इन्वॉल्व होते हैं। कभी-कभी आगे की वजह से झुका हुआ posture जो हो जाता है उससे छाती की जो मसल्स या जो बोन्स हैं वो भी जाम हो जाती है और गहरी सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। अगर ये डिजीज़ काफ़ी बढ़ जाता है तो मरीज़ के hips में अर्थराइटिस, कमर में अर्थराइटिस, कमर का झुकाव या शोल्डर्स में अर्थराइटिस या गर्दन नीचे की पोजीशन में फिक्स हो जाना, इस तरह की दिक्कतें हो जाती हैं। Ankylosing spondylitis का टेस्ट एक H L A B twenty seven नाम का ब्लड टेस्ट रहता है, जिससे हमें ये पता चल जाता है कि मरीज़ को ankylosing spondylitis है कि नहीं। Ankylosing spondylitis में सिर्फ हड्डियों की ही दिक्कत नहीं होती, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ या फिर आंतों की सूजन आना, जिसकी वजह से लूज मोशन, डायरिया या पेट ख़राब होना, इस तरह की दिक्कतें भी हो सकती हैं, या फिर आँख में सूजन आना जिसको कि हम आयराइटिस या यूवाइटिस कहते हैं, ये दिक्कतें भी हो सकती हैं। Ankylosing spondylitis का कोई परमानेंट इलाज नहीं है। शुरू में जब मरीज़ को दिक्कत होती है तो हम कुछ एंटी इन्फ्लेमेटरीज या पेन किलर देते हैं, जिससे इस मरीज़ इस दिक्कत को हम कंट्रोल कर सकते हैं। धीरे धीरे अगर ये दिक्कत बढ़ती जाती है तो मरीज़ की एंटी इन्फ्लेमेटरी या पेन किलर की रिक्वायरमेंट भी बढ़ती जाती है और हमको ये और फ्रीक्वेंटली देने पड़ते हैं। ऐसा भी नहीं है कि सारे मरीज़ पूरी ज़िंदगी पेन किलर्स पे ही चलते हैं। कुछ लोगों को ये कुछ साल के लिए बढ़ता है, फिर धीरे धीरे कम भी हो जाता है और फिर हो सकता है कुछ सालों तक दिक्कत ना भी हो। अगर किसी को बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो इनिशियल स्टेजेस में हम एंटी इन्फ्लेमेटरी या पेन किलर से इसको कंट्रोल कर लेते हैं और एक्सरसाइज पेशेंट को रेगुलर करने की हिदायत देते हैं। जो पेशेंट्स ankylosing spondylitis में रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं उनका कमर का posture ख़राब नहीं होता और जॉइंट्स का मूवमेंट जो है वो बना रहता है। रेगुलर एक्सरसाइज करने से जोड़ खुले रहते हैं और रीढ़ की हड्डी जाम भी नहीं होती। अगर कोई स्टेज पे आ जाता है कि दवाइयों के बावजूद भी दिक्कत बहुत बढ़ रही है, दर्द बहुत बढ़ रहा है और हड्डियों का मूवमेंट कम होता जा रहा है, तब हमें spine की सर्जरी, जिससे कि हम spine का झुका हुआ कर्वेचर सीधा कर देते हैं, इस तरह की सर्जरीज करने की ज़रूरत पड़ती है। अगर किसी के hip जाम हो जाते हैं तो hip रिप्लेसमेंट सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, या अगर कभी शोल्डर्स में दिक्कत हो जाती है तो फिर शोल्डर रिप्लेसमेंट सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। अगर किसी की गर्दन नीचे झुकी हुई पोजीशन में फिक्स हो जाती है तो उसके लिए भी spine की सर्जरी होती है, जिससे कि हम उसकी गर्दन को सीधा कर देते हैं और मरीज़ फिर से सामने देख पाता है।
Ankylosing spondylitis में एक और दिक्कत जो बड़ी commonly होती है वो ये कि ऑस्टियोपोरोसिस बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से वर्टिब्रल फ्रैक्चर बहुत कॉमन हो जाते हैं। वर्टिब्रल फ्रैक्चर कॉमन होने की वजह से कभी-कभी हमको अगर फ्रैक्चर कॉमन हो जाता है उसको सर्जरी भी करनी पड़ती है। इस तरह की सर्जरी में हमको स्क्रू और रॉड डालने पड़ते हैं और नसों को खोलना रहता है। Spine में फ्रैक्चर होना ankylosing spondylitis में एक बहुत ही कॉमन चीज़ है और इसमें अक्सर सर्जरी की ज़रूरत पड़ जाती है क्योंकि इसमें हड्डी अपने आप से हील नहीं हो पाती। अगर हम ankylosing spondylitis के इलाज की बात करें तो दवाइयों का इलाज जो है वो रूमेटॉइड स्पेशलिस्ट या फिर रूमेटोलॉजिस्ट करते हैं, जिसमें कि वो कुछ एंटी इन्फ्लेमेटरी या हो सकता है कुछ इंजेक्शन्स भी आपको प्रिस्क्राइब करें, जिससे कि इस बीमारी को हम कुछ हद तक रोक पाते हैं या फिर स्लो कर पाते हैं। Ankylosing spondylitis का कोई भी कंप्लीट इलाज आज तक नहीं बना है, लेकिन दवाइयों से या एक्सरसाइज से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। सर्जरी का रोल इसमें तब आता है कि जब मरीज को दिक्कत होनी शुरू हो जाती है और जोड़ जाम होने लग जाते हैं, तब हमें नी रिप्लेसमेंट, hip रिप्लेसमेंट या spine सर्जरी जैसी चीज़ें करने की ज़रूरत पड़ती है। Thank you.